Channel India news Haryana और मैं हूं आपके साथ में रितु तोमर। शाइनिंग फरीदाबाद में आपका बहुत स्वागत है। फरीदाबाद फरीदाबाद जैसे ही हम नाम लेते हैं तो जहन में एक ही शब्द आता है, वो है स्मार्ट सिटी। लेकिन स्मार्ट सिटी की कसौटी पर फरीदाबाद कितना खरा उतरा है, सरकार के दावों में, वादों में फरीदाबाद जितना शाइन करता है, क्या असल में उतना ही शाइनिंग है फरीदाबाद? सरकार के तमाम दावे, वादे और इसके साथ ही घोषणाएं हकीकत में फरीदाबाद को कितना मिला है, इसी मुद्दे पर आज हम बात करेंगे और चर्चा करेंगे। तो चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और पहले सेशन की शुरुआत करते हैं। पहले सेशन में हम बात करेंगे फरीदाबाद के विकास को लेकर कि कितना विकास हुआ है, और इस सेशन को आगे बढ़ाएंगे India News Haryana के मैनेजिंग एडिटर सुंदर सोलंकी जी। साथ ही इस सेशन में जो हमारे गेस्ट हैं वो हैं विपुल गोयल जी, पूर्व उद्योग मंत्री बीजेपी से। मैं उनका स्वागत करना चाहूंगी, स्टेज पर बुलाना चाहूंगी विपुल गोयल जी को। प्लीज स्टेज पर आइए विपुल गोयल जी, जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए विपुल जी का। Over to you sir.
बैठिए बस। बहुत शुक्रिया रितु। लगातार क्योंकि India News Haryana का जो कारवां है वो पूरे प्रदेश की नब्ज टटोल रहा है और सरकार लगातार ये कह रही है कि पिछले आठ सालों में बहुत विकास हुआ है, उसकी सच्चाई जानने की कोशिश कर रहा है इस कॉन्क्लेव के जरिए। साथ ही जो मुद्दे हैं, जो समस्याएं हैं, चाहे वो फरीदाबाद की हो या दूसरे जिलों की हो, वो भी आपके सामने, जनता के सामने रख रहा है इस कॉन्क्लेव के माध्यम से। सर माइक ले लीजिए। आठ साल की सरकार हो गई सर, लगातार हम ये सवाल करते हैं कि पब्लिक को क्या मिलता है, लेकिन फरीदाबाद, शाइनिंग फरीदाबाद की बात करें उससे पहले अब 2024 का माहौल बनना शुरू हो गया है। फिर लोकसभा चुनाव में पहले ही आपकी परीक्षा होनी है पार्टी की, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करते हैं आप, लेकिन जिस तरह से विपक्ष अब एकजुट हो रहा है, राहुल गांधी की जो यात्रा थी वो सब ने देखी, उसमें लोगों का उत्साह देखा, ऐसा अब डर तो नहीं लग रहा है बीजेपी को?
पहले तो मैं India News Haryana को बहुत बहुत मुबारकबाद और उनका मैं धन्यवाद करूंगा कि उन्होंने फरीदाबाद या हर सिटीज़ में जिस तरीके का कॉन्क्लेव करके लोगों को और नेताओं को आईना दिखाने का काम किया, लोगों को जगाने का काम किया, उसके लिए मैं धन्यवाद करता हूं। और रही अब आपने जो बात कही कि राहुल गांधी जी की यात्रा की जो आपने शुरुआत की है, जो बात की है, तो राहुल गांधी जी की यात्रा हो, चाहे विपक्ष की एकजुटता हो, और अभी भी आप लोगों ने देखा होगा कि कांग्रेस का अधिवेशन वहाँ पर चल रहा है और जिस एकता और जिस सरदारी की आप बात कर रहे हैं, उन्होंने ही कहा है कि हम लोग अगले जो विपक्षी अगर एकता होती है तो हम अपना नेता पद यानी जो लीड करने वाला जो रोल है कांग्रेस उसे छोड़ने के लिए तैयार है, किसी और को आगे करने के लिए तैयार है। ये तो उनके जो सबसे बड़े पार्टनर हैं उनकी स्थिति है। और रही राहुल गांधी जी की यात्रा की, तो मैं समझता हूँ यात्रा ख़त्म हुए तकरीबन आज एक महीना होने को आ रहा है। और एक जब कोई यात्रा किसी तरीके का काम होता है, एक उत्सव का सा माहौल होता है, तो ठीक है लोग जाते हैं, देखते हैं, चर्चा करते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव करते हैं, लेकिन ये सोलंकी जी राजनीति है, लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि हमारे हित किसमें सुरक्षित हैं, कौन हमारा भविष्य बनाएगा, कौन देश का भविष्य बनाएगा।
नहीं, हित नहीं दिखा, हित नहीं दिखा गोयल साहब, तभी तो उनकी यात्राओं में सैकड़ों हजारों लोग शामिल हुए, तभी तो ये जो भरोसा विश्वास शायद आप कायम नहीं कर पाए, इसलिए तो दूसरे में देख रहे हैं।
आपने नरेंद्र आपने आपने नॉर्थ आपने आपने नॉर्थ ईस्ट के अंदर आपने नॉर्थ ईस्ट के अंदर कल और परसों मोदी जी का मेघालय के अंदर जो रोड शो है वो नहीं देखा आपने कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर, पूरे नॉर्थ ईस्ट के अंदर आप सोचते हैं कितने लोग रोड पर आ सकते हैं। माननीय नरेंद्र मोदी जी जब अपना रोड शो करते हैं, माननीय हमारे और जो पार्टी के जो नेता अमित शाह जी जब रोड शो करते हैं, किस तरीके की भीड़ और किस तरीके का जोश लोगों के अंदर होता है, तो उसे कहते हैं। मैंने कहा ना कि एक जब ये रैली <coughs> यात्रा थी वो ठीक है, लेकिन लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि हमें किसके हाथ में देश को देना है, किसके हाथ में प्रदेश को देना है। उस पर
नहीं, वही कह रहे हैं लोग, आपके हाथ में तो दे के देख लिया ना, 2014 देख लिया, 2019 प्रचंड बहुमत आप लोगों ने इतिहास बनाया, वो दो बार देख लिया। बेरोजगारी की बात करें, महंगाई की बात करें, हालात खराब हैं, आम आदमी का जीना मुहाल है।
देखिए ये आप किस आंकड़ों पर और किसकी भाषा, मुझे तो ऐसे लग रहा है सोलंकी जी जैसे कांग्रेस के प्रवक्ता की तरह यहाँ पर बात कर रहे हैं, लेकिन आम जनता की बात जो आप कर रहे हैं,
नहीं नहीं, मैं तो आम आम जनता की बात कर रहा हूँ सर, उनके लिए उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है, सिलेंडर से लेके पेट्रोल से लेके डीजल से लेके आप खाने की चीजों का,
आम आम आ, आम जनता की बात, आम जनता को निर्णय, आम जनता की आवाज को कब समझा जाता है, कब वो निर्णय देती है, जब वो वोट देती है, जब वो ठप्पा लगाती है। अभी आपने गुजरात के अंदर चुनाव देखा कि कि किस तरीके से जो है, आपने हिमाचल के अंदर देखा कि टोटल वोट परसेंटेज हम लोगों ने कितना वहां पर गिराया।
हिमाचल के अंदर भी देखा हमने तो,
राजनीतिक स्थितियां, मैं कह रहा हूं ना, सत्ता से बाहर कर दिया।
सत्ता से तो बाहर कर दिया ना आपको।
आप कंपैरेटिवली देखिए ना कि आज गुजरात के अंदर कितने बड़े मार्जिन से, जो कि इतिहास है अपने आप में, ये अभी जनता ने अंदर बनाया। और अभी 2024 के अंदर माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आप देखिएगा, आज हिंदुस्तान नहीं, आज हिंदुस्तानियों का सीना गर्व से जब चौड़ा होता है, जब विश्व के अन्य देश उनकी वाहवाही करते हैं, हमारे देश की और हमारे नेता की वाहवाही करते हैं। अभी एक छोटा सा दृष्टांत टर्की और उसमें एक, एक कहते हैं ना, किस तरीके की जो नेचुरल जो दिक्कत आई उसके अंदर भी किस तरीके का उन्होंने अपना भारत ने रोल निभाया और भारत ने किस तरीके से कि विश्व जो जो पूरा विश्व एक परिवार है, एक कुटुंब है, उसको चरितार्थ करने का काम माननीय नरेंद्र मोदी जी ने किया। और पूरे विश्व के अंदर आप देखेंगे और उन सैनिकों का, मैं तो इंटरव्यू देख रहा था उन सैनिकों का जब वो वापस आए, किस तरीके से वहाँ के लोगों ने उन्हें सराहा और विश्व ने सराहने का काम किया।
लेकिन विपुल सर, जो बात यहाँ की बात करें, अपने देश की बात करें, लगातार विपक्ष ये कहता है कि आप महंगाई, बेरोजगारी इस मुद्दे पर भागते हैं। आप जब आपको लगता है जब इन पर सवाल करने होते हैं तब आप मंदिर मस्जिद को बीच में ले आते हैं, हिंदू मुसलमान करने लगते हैं। मतलब जो विकास की बात कहते हैं हम बार बार, वो केवल कागजी बात है, हकीकत में तो आप लोगों को बरगलाने का काम करते हैं।
देखिए, पहले तो मैं विपक्ष की जो बात आपने कही कि हम धर्म की राजनीति करते हैं, मंदिर मस्जिद की राजनीति करते हैं, तो उसके बारे में पहले मैं बताना चाहूँगा। विकास पर भी आता हूँ, विकास के आंकड़ों के साथ मैं बताना चाहूँगा और कंपैरेटिव, आप तो मीडिया के अंदर हैं, दो मिनट में आपकी रिसर्चर टीम है, दो मिनट में कंपैरिजन करके बता देगी कि पिछले नौ साल बनाम पचास साल के अंदर कितना विकास हुआ। चाहे रोडों की बात कर लीजिए, चाहे ड्रिंकिंग वाटर की बात कर लीजिए, चाहे नहरों की बात देश के अंदर कर लीजिए, आप किसी चीज में तो आ जाइए, किसी चीज में पचास साल बनाम नौ साल के अंदर इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। कश्मीर से कन्याकुमारी तक हाईवेज बनने का काम किया, रेलवे ट्रैक बनने का काम किया, कितने बड़े बड़े कॉरिडोर्स बनने का काम किया, कितने बड़े बड़े पोर्ट्स बनने का काम किया, कितने सारे नए एयरपोर्ट बनने का काम किया जो पचास साल के अंदर भी नहीं बने। आप, आप तो एक कंपैरिजन करके बात कीजिए ना, किस तरीके से कि नौ साल के अंदर किस तरीके का काम हुआ। और और रही और रही और रही मंदिर मंदिर मस्जिद की बात, क्या अस्सी प्रतिशत जो जिस धर्म के लोग जिस देश में रहते हो उनके हितों की रक्षा करना और अपने धर्म को अपने अंदर आत्मसात करना कोई बुरी बात है?
आप ऐसे कह रहे हैं गोयल साहब जैसे सारे काम आठ साल में हुए और हम्म।
लेकिन आप ये देखिए कि इस बीस प्रतिशत, लेकिन बीस प्रतिशत जो लोग हैं, जो और लोग
नहीं, बुरी बात नहीं है, कोई नहीं कह रहा है। ये इस देश की, इस देश की, इस देश की खूबसूरती ये है कि सभी धर्मों के लोग रहते हैं, लेकिन दूसरे दूसरे धर्म के व्यक्ति को असुरक्षा महसूस हो, ये भी तो अफसोसजनक है।
देख, हम सब धर्मों की इज्जत करते हैं। आप एक बात तो बताइए, एक दृष्टांत बताइए कि किसी देश के किसी अन्य धर्म के धर्म के नाम पर किसी व्यक्ति को असुरक्षा महसूस हो रही हो। हम सभी धर्मों का आदर करते हैं, सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, लेकिन अपने धर्म की रक्षा करते हैं और अपने धर्म को अपने अंदर आत्मसात करते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है।
हुड्डा साहब से अभी कुछ दिन पहले ही बात हो रही थी, बोले कि आठ साल में जितना प्रदेश लूटा और जितना बीजेपी वालों ने लूटा, और गठबंधन ने तो हद ही कर दी है इस बार।
देखिए, हुड्डा साहब अगर ये बात नहीं करेंगे क्योंकि उन पर कोई उपलब्धि गिनाने को तो है नहीं।
कि पिछले दस साल के शासन के अंदर उन्होंने क्या किया, किस तरीके से आज केस दर्ज है।
नहीं, उपलब्धि गिनाई उन्होंने। उन्होंने कहा कि आप लोगों ने ईंट भी नहीं लगाई, जितने भी काम किए हुड्डा साहब ने किए दस साल में जो सरकार।
मैं मैं कह मैं कहता रहा हूँ ना, फरीदाबाद के अंदर एक उदाहरण देता हूँ। आईएमटी बनाई थी जो कागजों के अंदर बनी थी, उसे बसाने का और विकसित करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। इसलिए हुड्डा साहब तो विपक्ष के नाते और क्या कहेंगे, हमारी बड़ाई करेंगे क्या? अगर इतना वैसे उनके अंदर मैं समझता हूँ हुड्डा साहब एक अच्छे व्यक्तित्व हैं, उन्हें अच्छी हमारी अच्छी बातों को कहना चाहिए, लेकिन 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 सिर्फ लेकिन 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 सिर्फ बुराई करने के लिए बुराई ना करें।
नहीं, विपक्ष का काम ही ये होता है ना कि सरकार जो सही नहीं कर रही है उस चीज को रखे, और वो रख रहे हैं।
मैंने कहा ना कि आठ साल के अंदर हरियाणा के अंदर लगा लीजिए, चाहे नौ साल के अंदर देश के अंदर लगा लीजिए, कंपैरेटिव स्टडी करा लीजिए कितना बड़ा काम हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कितना बड़ा काम हुआ है। आज कम से कम मैं समझता हूँ नए बीस हाईवे ऐसे बने जो हरियाणा को क्रॉस करने का काम कर रहे हैं पिछले आठ साल के अंदर। आप फरीदाबाद के अंदर ही देख लीजिए कि डीएनडी से लेके मानेसर तक का ये हाईवे जो कि बॉम्बे कॉरिडोर से कनेक्ट होगा, बॉम्बे हाईवे से कनेक्ट होगा, और अनेकों हाईवेज, नेशनल हाईवे का हाल देख लीजिए, क्या फर्स्ट क्लास जब बॉर्डर से शुरू होता है और बल्लभगढ़ तक जाने के अंदर सिर्फ पांच मिनट का समय लगता है। तो इतने अनेकों, और इस बजट के अंदर फरीदाबाद से एयरपोर्ट तक मेट्रो कनेक्टिविटी का काम कर रहे हैं। और मैं समझता हूं कि पिछले आठ साल के अंदर हरियाणा के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर पर और डेवलपमेंट पर जो काम हुआ है, अनेकों मेडिकल कॉलेज, अनेकों यूनिवर्सिटीज, कितना बड़ा काम हुआ है। आप कंपैरिजन करके करिए ना, सिर्फ कहने के लिए नहीं कि विपक्ष से बोल रहा है या वैसे बोल रहा है।
आप उद्योग मंत्री भी रहे सूबे के, आठ साल की आपकी सरकार हो गई। आप आप अपने दिल से बताइए कि फरीदाबाद जिस चीज के लिए डिजर्व करता है उतना मिला है क्या?
देखिए, मैं कह रहा हूँ ना, इच्छाएं कहते हैं ना, स्काई इज द लिमिट, इच्छाओं की कोई पूर्ति कभी कोई कर नहीं सकता।
फरीदाबाद की जो पहचान रही है,
लेकिन मैं पिछले आठ साल के अंदर, उससे पहले जो फरीदाबाद नेग्लेक्ट था, जिस तरीके से पॉलिटिकल अनदेखी फरीदाबाद के साथ हुई, लेकिन पिछले आठ साल के अंदर चाहे हाईवेज का निर्माण हो, चाहे कनेक्टिविटी का निर्माण हो, चाहे स्टेडियम की बात हो, चाहे फरीदाबाद से अब गुड़गांव की कनेक्टिविटी की बात हो, फरीदाबाद से गुड़गांव मेट्रो की कनेक्टिविटी की बात हो, आईएमटी का डेवलप होना हो, तो मैं कहता हूँ फरीदाबाद के अंदर बहुत ज़बरदस्त विकास और एक फरीदाबाद को पहली बार किसी राजनीतिक दल ने समानता की तरह और एक हरियाणा का अभिन्न अंग समझकर काम किया है, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के अंदर।
लोगों से जब जनता से बात होती है प्रदेश की, ऐसा लगता है कि जो पहचान या जो छाप आप 2014 में छोड़ने में कामयाब हुए, चाहे वो नौकरियों की बात हो, चाहे ईमानदार सरकार की बात हो, ये इस तरह की स्थिति अब नहीं दिखती है। इस बार कुछ ऐसा नहीं है कि पब्लिक छू के देख ले।
देखिए देखिए पिछले योजना के अंदर अनेकों नौकरियां देने का काम किया और अभी आपने परसों बजट आया है, पैंसठ हजार नौकरियां जो बी ग्रेड की हैं, वो भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी से, किसी कोई भाई भतीजावाद नहीं, कोई ये नहीं कि कोई व्यक्ति किसी एमएलए मंत्री की खिड़की खोल रहा है तो उसे वो मिलेगा। सिर्फ अपनी कॉम्पिटेंस के बेस पर नौकरी देने का काम कर रहे हैं। स्किल डेवलपमेंट के अंदर कितना बड़ा काम कि लोगों को प्रशिक्षित करने का काम कर रहे हैं, रोजगार के लिए उन्हें तैयार कर रहे हैं कि वो किसी भी इंडस्ट्री के अंदर जाकर, किसी भी जगह जाकर काम कर सके। तो एक बहुत बड़ा काम इसके अंदर भी हमारे।
ये किसी भी जगह जाकर कहाँ काम मिल रहा है साहब?
अरे आज इंडस्ट्रीज के अंदर आज इतनी बड़ी ग्रोथ हो रही है, जीडीपी हमारी 6.8 पर रही है, अब ग्रोथ ही नहीं हो रही है। आज इतना बड़ा इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है देखते देखते आठ साल के अंदर। आईएमटी को देखिए कि जो एक जंगल था, उजाड़ था, आज सैकड़ों और हजारों इंडस्ट्रीज वहां पर लग गई हैं। ये विकास ही नहीं दिख रहा। तीन हजार एकड़ जो सिर्फ कागजों के अंदर था उसे बसाने का काम तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया, मनोहर लाल जी के नेतृत्व के अंदर हुआ।
तो आपको ये लगता है कि इस बार जनता फिर आपके विकास के दावे या वादे या जो आप कह रहे हैं कि हाँ जमीन पर विकास हुआ है उस पर वोट करेगी?
विकास के दावे और वादे नहीं, विकास को देखकर जनता वोट देगी और जनता फिर दोबारा।
सड़कों की हालत देखी है आपने प्रदेश में?
अरे सड़क टूटना, सड़क बनना एक नियमित प्रक्रिया है। आप ये देखिए तो सही, आप सड़क बनना, जितनी सड़क टूट रही है उससे ज्यादा बन रही है। आज फरीदाबाद के अंदर देखिए, कौन कह रहा है अस्पतालों के अंदर डॉक्टर नहीं है?
अस्पतालों में डॉक्टर नहीं है, स्कूलों में टीचर नहीं है।
कि मैं कह रहा हूं ना, सिर्फ ये विपक्ष की बातें, आंकड़ों पर बात कीजिए, आंकड़ों पर बात कीजिए।
नहीं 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 साहब, आंकड़ों की बात नहीं, हकीकत बता रहे हैं, जमीन पर स्थिति ये है।
हाँ, मैंने कहा ना कि अभी भी परसों जो रिजल्ट आया, जो बजट आया है, उसके अंदर पाँच परसेंट एजुकेशन के अंदर उस बजट को बढ़ाने का काम किया है और ऑलरेडी जो पुराने स्कूल हैं उनको मर्ज करने का काम, उनको अपग्रेड करने का काम, एजुकेशन का जो स्तर है उसको बढ़ाने का काम जो सरकार कर रही है, नए नए स्मार्ट क्लासरूम बनाने का काम, नई नई ऐप्स के थ्रू एजुकेशन दिलाने का काम, अपने स्कूलों को किसी भी प्राइवेट स्कूल से वो अच्छे तरीके से कम्पीट कर सकें, इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे हरियाणा।
एक और यात्रा आप लोगों के खिलाफ चल पड़ी है, अभय चौटाला की, आईएनएलडी की।
देखिए, ये किसके खिलाफ चली है या अपने सर्वाइवल के लिए चली है, अब ये तो जनता बताएगी, क्योंकि वो पहले भी राज कर चुके हैं और अब दोबारा यात्रा कर रहे हैं। ये तो जनता बताएगी और अपने लिए संघर्ष करना सबकी बात है। जब कोई भी दल या कोई भी परिवार समाप्ति की ओर होता है तो संघर्ष तो करता ही है। अब देखते हैं, जनता बताएगी कि
जन समर्थन मिल रहा है अपार, उनको अपार जन समर्थन मिल रहा है।
सोलंकी जी, ये अपार जन समर्थन तो मैंने कहा ना, लोकतंत्र के अंदर वोटों में जब तब्दील होता है उसे समर्थन कहते हैं। वो पता चल जाएगा जब वो अपने तीस से एक पर और सत्ता से पूरे एक सीट पर आकर रुक गए, आगे क्या होगा ये तो जनता बता देगी। अभी तो यात्रा शुरू हुई है, चार महीने का टाइम है, आप बता देंगे, देख लेंगे क्या होगा।
चलिए, बहुत शुक्रिया विपुल गोयल, पूर्व उद्योग मंत्री हरियाणा सरकार और बीजेपी के नेता। बहुत बेबाकी के साथ, चाहे वो देश से जुड़ी बात हो, चाहे प्रदेश से जुड़ी बात हो और फरीदाबाद की विकास की बात हो, कहना यह है कि बीजेपी पर लोगों का भरोसा कायम है। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद भी शाइनिंग फरीदाबाद हमारी खास पेशकश लगातार जारी है।